Welcome to online and offline gyan channel, my name is Gaurav. दोस्तों आज जो मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया हूँ, ये वीडियो एक रिकमेंडेड वीडियो है। आप सभी जानते हैं जो मेरी वीडियोस को रेगुलरली देखते हैं। लास्ट वीक मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आया था R and A C trade पर। उस वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि मुझे R and A C trade पर आपके लिए कंप्लीट वीडियो लेकर आने चाहिए या नहीं लेकर आने चाहिए। बहुत सारे बच्चों ने कमेंट बॉक्स में मेंशन किया कि सर आप वीडियो को लेकर आइए, तो आप सबकी रिक्वेस्ट पर मैं वीडियो लेकर आ गया हूँ। भाई देखो, मैं जानता हूँ बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने R and A C trade यानी refrigeration and air conditioning mechanic trade से I T I किया हुआ है। अब भाई देखो, कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने सक्सेस पा ली है, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनको सक्सेस लाइफ में इस ट्रेड से I T I करने के बाद नहीं मिली है। अब भाई देखो, हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। हर चीज़ के दो एस्पेक्ट होते हैं। अब ये डिपेंड करता है कि आप कैसे वे में जा रहे हैं, पॉजिटिव वे में, नेगेटिव वे में। अगर आप पॉजिटिव वे में जाओगे तो डेफिनेटली उसका आउटपुट आपको पॉजिटिव मिलेगा, अगर आप नेगेटिव वे में जाओगे तो डेफिनेटली उसका आउटपुट आपको नेगेटिव मिलेगा। मैं आपको ऐसे बच्चे दिखा दूंगा जिन्होंने अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा पढ़ाई करी है लेकिन अभी घर पर बैठे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं। और आपको ऐसे भी बच्चे दिखा दूंगा जो R and A C trade से I T I कर चुके हैं और वो ऐसे लेवल पे पहुंच चुके हैं कि उनके लेवल तक पहुंचना एक बहुत ही बड़ा हार्ड वर्क यहां पर हो जाता है। तो R and A C trade को मैं बहुत ही अच्छी ट्रेड समझता हूं, इसमें भी बहुत ही अच्छा स्कोप है। भाई देखो, जितना कंटेंट मैंने आपको इस वीडियो में प्रोवाइड किया है, आप प्लीज़ मुझे बताना कमेंट बॉक्स में वीडियो देखने के बाद कि ये कंटेंट आपको सही लगा या नहीं लगा, क्योंकि मुझे फीडबैक की ज़रूरत है। अगर आप मुझे पॉजिटिव फीडबैक दोगे तो मुझे अच्छा लगेगा, अगर आप मुझे नेगेटिव फीडबैक दोगे कमेंट बॉक्स में तो मैं उसको अपना एक जो है फीडबैक लूँगा और नेक्स्ट टाइम और इम्प्रूव करके आपके लिए वीडियो लेकर आऊँगा। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप मेरी वीडियो से कुछ सीखे हैं या नहीं सीखे हैं। अगर सीखे तो कमेंट बॉक्स में मेंशन करना, अगर नहीं सीखे तो वीडियो में बताना क्या नहीं सीखे ये भी मुझे बताना। तो कंटेंट इसमें मैं आपको क्या क्या प्रोवाइड कर रहा हूँ ध्यान से देखें। डेफिनेशन बिल्कुल प्रॉपर तरीके से आपको समझाऊंगा, ड्यूरेशन बताऊंगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताऊंगा, study material for R and A C trade जिसमें मैंने आपको चार हज़ार एक्सप्लेनेशन वाले क्वेश्चन प्रोवाइड किए हैं और चार हज़ार नॉन एक्सप्लेनेशन वाले क्वेश्चन प्रोवाइड किए हैं। पांचवा, R and A C trade से अगर आपकी S C V T trade है तो आप जो है सी I T S कर सकते हैं, नहीं कर सकते, इस पर भी हम बात करेंगे। प्राइवेट और गवर्नमेंट कौन सा इंस्टीट्यूट आपके लिए बेटर होगा। सातवां, आपकी फ़ी कितनी लगती है अगर आप I T I करते हैं प्राइवेट से या गवर्नमेंट से। कौन सा सर्टिफिकेट आपके लिए बेटर होगा, एन सी वी टी का, एस सी वी टी का। नोवा, अप्रेंटिसशिप के ऑप्शंस क्या क्या है, इसमें आपको स्टाइपेंड कितना मिलता है। दसवां, आपको सीखने को क्या क्या मिलेगा, प्राइवेट एम्प्लॉयमेंट के क्या क्या ऑप्शंस हैं, ये ग्यारहवां है। बारहवां, गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट के क्या क्या ऑप्शन है। तेरहवां, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट यानी बिजनेस के क्या क्या ऑप्शंस हैं। फोर्टीन्थ नंबर पे आपको फॉरेन जॉब के यहाँ पर क्या क्या ऑप्शंस हैं। तो हम इस पर प्रॉपर तरीके से चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम डेफिनेशन पे बात करते हैं। तो आप सभी जानते हैं are and A C trade को आप mechanic refrigeration and air कंडीशनिंग ट्रेड से भी बुला सकते हैं, या फिर आप refrigeration and air conditioning mechanic trade के नाम से भी बुला सकते हैं। तो ये ट्रेड जो है एक A C repairing mechanical vocational trade है और ये इंजीनियरिंग कैटेगरी में आती है। आप सभी जानते हैं, मैंने इस पर आपके लिए एक वीडियो बनाई थी कि I T I की जो कैटेगरी होती है दो कैटेगरी में डिवाइड होता है I T I, एक इंजीनियरिंग कैटेगरी में और एक नॉन इंजीनियरिंग कैटेगरी में। तो ये जो ट्रेड है ये इंजीनियरिंग कैटेगरी में आती है। बाकी मैं आपके लिए जो जो I T I की ट्रेड कवर करूंगा उसमें भी बताता रहूंगा, और बाकी मेरी एक वो वाली वीडियो आप ज़रूर देख लेना जिसमें मैंने आपको बताया था कि are and जो जितनी भी ट्रेड्स होती है I T I की उसमें आपको जो है किस कैटेगरी में फॉल होना पड़ता है, इंजीनियरिंग में या नॉन इंजीनियरिंग में। अब बात करते हैं इसकी डेफिनेशन की। भाई देखो, R and A C trade ऐसी ट्रेड है कि इसकी डेफिनेशन भी आपको पता होना चाहिए, क्योंकि मान लो कभी भी आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं, इंटरव्यूअर आपसे पूछ लेता है कि ये होती क्या चीज़ है, रेफ्रिजरेशन की डेफिनेशन पूछे आप कैसे बताओगे। तो मैं आपको डेफिनेशन बता दूं, Refrigeration is the process of achieving and maintaining a temperature below that of the surroundings. इसका मतलब क्या है? I think आपको इंग्लिश में मतलब नहीं समझा होगा, बहुत सारे बच्चों ने नहीं समझा होगा, लेकिन कुछ ने समझ लिया होगा। इसका मतलब है कि रेफ्रिजरेशन एक ऐसा प्रोसेस है जो अपने आसपास के वातावरण के टेम्परेचर को या तो कम करके रखता है, मतलब कम करता है, या फिर उसको मेंटेन यानी बराबर करके रखता है। तो ये क्षमता होती है और इस प्रोसेस को हम रेफ्रिजरेशन के नाम से बुला सकते हैं। अब इस ट्रेड की बात करें तो इसमें आपको क्या क्या मिलेगा, स्टूडेंट्स को क्या क्या इसमें सीखने को मिलता है। तो students are taught skills like repairing and servicing in refrigerator, water cooler, bottle cooler, deep freezer, visi cooler, walk in cooler, ice candy plant, cold storage, ice plant, split air conditioner, उसके बाद पैकेज एयर कंडीशनर है, सेंट्रल एयर कंडीशनर है, ऑटोमोबाइल एयर कंडीशनर है, ट्रांसपोर्ट रेफ्रिजरेशन है, एयरक्राफ्ट एयर कंडीशनिंग है, रेलवे एयर कंडीशनिंग है, शिप रेफ्रिजरेशन है and air conditioning and other many aspect यहाँ पर आपको दिखने को मिल जाते हैं। तो मैं बोलूँ तो एक ये बहुत ही अच्छी ट्रेड है, इस ट्रेड में आपको सीखने को मिलता है और ये जो आपको चीज़ें दे रखी है इसमें से आप कोई भी एक पार्ट पकड़ सकते हैं और उसमें अपना जो है आगे का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। आपको मैंने पहले भी बोला था कि जो I T I है मैं इसे नौकरी नहीं समझता, मैं इसे I T I equal to business के तौर पे समझता हूँ। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनके पास बिजनेस के लिए पैसे नहीं होते हैं, उनको पहले नौकरी करके पैसे को जोड़ना पड़ता है और फिर जाके वो अपना सेटअप करते हैं। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि वो आप लाइफ में क्या करना चाहते हो। इस पर मैं कभी ना कभी आपके लिए एक वीडियो लेकर आऊँगा कि I T I करने के बाद आपको एक बिजनेस ओपन करने की अपॉर्चुनिटी कैसे मिलती है। जितनी भी ट्रेड्स है मैं इस पर बाद में कवर करूँगा, अभी मैंने सोचा नहीं है, पहले मैं जितनी भी ट्रेड्स हैं इनको कंप्लीट कर देता हूँ। ड्यूरेशन की बात करें, दो साल का आपका कोर्स होता है, चार सेमेस्टर में डिवाइड होता है, लेकिन अभी मैंने हाल ही में एक खबर सुनी थी कि सेमेस्टर को आपको जो है हटा के ईयरली वाइज डाला जा रहा है, तो ये कितना सच है? अगर आपके इंस्टीट्यूट में ऐसा हुआ है, आपके स्टेट में ऐसा हुआ है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। बढ़ते हैं आगे, अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। भाई देखो, इसमें कोई हार्ड कोर आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं चाहिए। दसवीं पास अगर आप हैं, साथ में आपका यहाँ पर साइंस और मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट है, तो ईजिली आप I T I में एडमिशन ले सकते हैं स्टेट से। और यहाँ पर फ़ी की बात करें, अगर आप गवर्नमेंट से I T I करते हैं दो तीन हज़ार में आपका जो I T I हो जाता है, लेकिन आप प्राइवेट से करते हैं तो दो साल में लगभग आपके पचास हज़ार रुपये लग जाते हैं। अब मैं बता दूं, कुछ इंस्टीट्यूट ऐसे हैं जो आपको छः महीने में भी R N A C trade करवा देते हैं, वो प्राइवेट होते हैं, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं है। कुछ प्राइवेट इंस्टीट्यूट ऐसे हैं जो आपको एक साल में I T I करवा के दे देते हैं R N A C trade का। अब उसका कितना बेनिफिट है आपने देखा होगा, जब मैं आपके लिए अप्रेंटिसशिप्स लेकर आता हूँ तो उस टाइम पर आपसे बोला जाता है कि आपको जो है दो साल का I T I किया होना चाहिए R N A C trade में, तब जाके आप जो है इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो ये चीज़ें मैं आपको जब जब फॉर्म निकलते हैं ये बताता रहता हूँ। सो ये आपको डिसाइड करना है कि आप दो साल वाला करना चाहते हैं, एक साल वाला करना चाहते हैं। मेरे अकॉर्डिंग जो रूल है, रूल के अकॉर्डिंग आप दो साल का करें, जो गवर्नमेंट से होता है उससे आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा। हाँ, अगर अंत में आपको गवर्नमेंट से नहीं मिलता कोई भी रास्ता तो फिर आप जा सकते हैं प्राइवेट के लिए, लेकिन पहली भाग दौड़ आप गवर्नमेंट की तरफ हाथ बढ़ाकर करें। Which certificate is good? भाई देखो, ऑलवेज बोलता हूँ, पहले क्या होता था कि बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होता था कि एस सी वी टी क्या होता है, एन सी वी टी क्या होता है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनकी परसेंटेज अच्छी है लेकिन उन्होंने एडमिशन ले लिया एस सी वी टी में, जिससे कि उनको ज़्यादा अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाई। तो हमेशा पहला कदम आप एन सी वी टी की तरफ बढ़ाएं। हाँ, अगर आप आपको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है then आप एस सी वी टी में जा सकते हैं। फ्यूचर में हो सकता है कि दोनों ट्रेड को, दोनों जो आपके ए, जो भी है S C V T N C V T, इनको इक्वालिटी दे दी जाए, लेकिन अभी N C V T number one पे है तो S C V T number two पर है, क्योंकि ये स्टेट लेवल का होता है एस सी वी टी और एन सी वी टी पूरे नेशनल लेवल का होता है। ठीक है, अप्रेंटिसशिप और स्टाइपेंड क्या क्या स्ट्रक्चर है इसमें देखो भाई, बी एच ई एल में बहुत ही कम निकलती है R N A C, I O C L में भी बहुत ही कम निकलती है, एच ए एल में निकलती है और रेलवे में निकलती है। इसके अलावा ओ एन जी सी का डिपार्टमेंट है, डी आर डी ओ है, इसमें आपके लिए जो है निकल जाते हैं। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में भी R N A C trade की अपॉर्चुनिटीज निकलती है। बाकी देखते हैं फ्यूचर में जो जो अपॉर्चुनिटीज आती है मैं आपको बताता रहूँगा। इसमें स्टाइपेंड की बात करें तो भाई डिपेंड करता है कि आप किस डिपार्टमेंट में जा रहे हैं। बाकी अगर आप अप्रेंटिसशिप कर रहे हैं तो मिनिमम आपको आठ हज़ार तो मिल ही जाते हैं, लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपको जो है किस डिपार्टमेंट में यहाँ पर ऑप्शन मिला है। रेलवे में मिनिमम जो क्राइटेरिया आठ हज़ार का है, बाकी किसी किसी डिपार्टमेंट में आपको बारह बारह हज़ार रुपये भी मिल जाते हैं। तो एक चीज़ और आपको बता दूं, कभी भी आप प्राइवेट से I T private से जो है अप्रेंटिसशिप करने जा रहे हैं प्राइवेट कंपनी से, तो प्लीज़ कंपनी का पूरा रिसर्च कर लें, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को मैंने देखा है कि प्राइवेट से I T I करने के बाद एक ऐसे चंगुल प्राइवेट से अप्रेंटिसशिप करने के बाद एक ऐसे चंगुल में फंस जाते हैं कि वहाँ से निकलना उनके लिए बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। R N A C trade, जब मैं बात कर रहा था कि एस सी वी टी से सी I T S कर सकते हैं नहीं कर सकते, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको सी I T S के बारे में नहीं पता। भाई देखो, आपको पता होगा कि एक टीचर बनने के लिए जो गवर्नमेंट स्कूल का होता है, सब्जेक्ट्स का होता है, आपको बी एड करना पड़ता है, फिर सी टेट करना पड़ता है। उसी तरीके से आपको I T I teacher बनने के लिए सी I T S करना पड़ता है, उसके बाद एक्सपीरियंस लेना पड़ता है, then आप जो है टीचर का फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। और बात रही एस सी वी टी से आप सी I T S कर सकते हैं, तो भाई देखो, हाँ आप एस सी वी टी से सी I T S कर सकते हैं, लेकिन आपको पहले यहाँ पर अप्रेंटिसशिप करनी पड़ेगी, then आपको यह अपॉर्चुनिटी मिलेगी। डायरेक्ट आप एस सी वी टी से सी I T S नहीं कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जो एन सी वी टी वाले हैं वो डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं सी I T S में। नेक्स्ट अब बात करते हैं भाई स्टडी मटेरियल की। आपको पता ही है, मैं लास्ट वीक आपके लिए स्टडी मटेरियल लेकर आया था, बहुत सारे बच्चों ने सपोर्ट किया और लिया भी, तो आप भी जो है कमेंट बॉक्स में जाकर ले सकते हैं। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया। इसमें आपको चार हज़ार क्वेश्चन मिलेंगे हिंदी में विद एक्सप्लेनेशन। और अगर आप ये परचेज करेंगे तो इसके साथ मैं आपको ये वाला जो एम सी क्यू है चार हज़ार वाला, ये भी फ्री में दे रहा हूँ। ये विदाउट एक्सप्लेनेशन होगा। इसमें जो है आपको क्या मिलेगा, इसमें जैसे आपका एम सी क्यूज़ है, एम सी क्यूज़ का ए आंसर है तो एक का जवाब आपको मिल जाएगा, लेकिन एक्सप्लेनेशन नहीं मिलेगा। लेकिन इसमें आपको जो है प्रॉपर एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया परचेज करने का। जैसे आप ये परचेज करेंगे, ये वाला आपकी मेल आईडी पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। और आपको बता दूं, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो सेमेस्टर के बारे में जानना चाहते थे, सिलेबस के बारे में जानना चाहते थे, तो उनके लिए आपको बता दूं ये पूरा का पूरा सिलेबस मेंशन्ड है। ये हिंदी में है, नेक्स्ट स्लाइड में आपको ये इंग्लिश में, नेक्स्ट स्लाइड में आपको हिंदी में मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं पहले सेमेस्टर में क्या होता है, दूसरे सेमेस्टर में क्या होता है, तीसरे में क्या होता है और चौथे में क्या होता है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेके अपने पास रख सकते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट की। तो नेक्स्ट में जो है आपको यहाँ पर हिंदी में मैं दिखा देता हूँ। तो हिंदी में आप देख सकते हैं वही चीज़ जो इंग्लिश में है, सेम चीज़ आपको हिंदी में यहाँ पर दिख रही है। अब बच्चे बोल रहे थे कि सर हमें सेमेस्टर वाला स्टडी मटेरियल भी चाहिए, सेमेस्टर वाले क्वेश्चन पेपर भी चाहिए, एम सी क्यूज चाहिए, तो इसका भी आ चुका है, लेकिन अभी क्रिएट नहीं हुआ है। आप लेना चाहते हैं इसको तो आप डायरेक्टली पेमेंट कर सकते हैं। लिंक दूसरे नंबर पर मैंने आपको दे दिया है, जाकर आप पेमेंट कर दें और मैं आपके पास मेरी तरफ से कॉल आएगा। उस कॉल करने के बाद आप जो है यहाँ पर मुझे बताएंगे कि, कि आपको कौन से सेमेस्टर का चाहिए, वो सेमेस्टर का आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा। ये वाला प्रोवाइड करने में मुझे थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन जैसे ही आप ये परचेज़ करते हैं तो आपको ऑटोमेटिकली डाउनलोड करने का ऑप्शन दिख जाएगा, कोई आपको अलग से जो है मुझे मेल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। और ये फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आपको बता दूँ कि बेनिफिट क्या है R and A C trade के? भाई देखो, आफ्टर पासिंग ट्रेड आप जो है एक आप ये कह सकते हैं कि they have good job scope, आपके पास एक जॉब का अच्छा स्कोप बन जाता है। रेजिडेंशियल होम में आप जो है नौकरी के लिए आपको जो अच्छा अवसर मिल सकता है, स्कूल में, उसके बाद हॉस्पिटल्स हो गए, ऑफिस बिल्डिंग्स में एंड फैक्ट्रीज में। क्योंकि आप जानते हैं आजकल एसी की कितनी डिमांड है। एसी आपको हर ऑफिस में मिल जाएगा, मैक्सिमम घर में मिल जाएगा। कुछ घर ऐसे होते हैं जो आ, मतलब हर साल आपको जो है बस इतना कह सकता हूँ कि एसी रिपेयरिंग की आवश्यकता पड़ती है। तो उस एसी को रिपेयर करने के लिए हम जैसे R and A C trade के कारीगरों की आवश्यकता पड़ती है, तो हम उसमें जो है उनकी मदद कर सकते हैं और हमको जो है उसका यहाँ पर बेनिफिट मिल सकता है। और बाकी बहुत सारे डिपार्टमेंट ऐसे हैं जो R and A C trade वालों को ईजिली हायर कर लेते हैं, क्योंकि are and ए सी की जो ट्रेड है इसकी तादाद कम है। अगर मैं कंपेयर करूँ इलेक्ट्रिशियन से या फिटर के, तो मेरे अकॉर्डिंग तो भाई देखो R and A C trade एक अच्छी ट्रेड है। बाकी आप पे डिपेंड करता है कि आप फ्यूचर में इसे लेना चाहते हैं या नहीं लेना चाहते। उसके बाद आप जो है फर्दर स्टडीज़ के लिए जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं, डिप्लोमा कर सकते हैं, यह आप पे डिपेंड करता है। और they have also the chance to move into design consultancy, आप डिज़ाइन कंसल्टेंसी में जा सकते हैं, टीचिंग प्रोफेशन में जा सकते हैं और have the potential to run their own business. आपको पता है R and A C trade के एक पंजाब का बच्चा था, मैं नाम भूल गया उस बच्चे का, वो बच्चा मुझसे कनेक्टेड है और वो बच्चा अपना खुद का बिजनेस चला रहा है। R and A C trade से करने के बाद उसने क्या कर रखा है कि एक डीलर बना हुआ है वो, और डीलर बनने के बाद उसके अंडर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो उसके लिए काम करते हैं। मतलब वो एक ऑर्डर लेता है अपने कस्टमर से और कस्टमर से ऑर्डर लेने के बाद अपने जो भी एम्प्लॉयज़ हैं उनको देता है और वो एम्प्लॉयज़ उसके घर जाता है, जो भी व्यक्ति है, जो भी कस्टमर है, और वहाँ पर एसी ठीक करके आ जाता है। तो इस तरीके से आप भी कुछ ना कुछ सोच सकते हैं। एसी के जो आपके जो है स्पेयर पार्ट्स होते हैं उनका बिजनेस आप कर सकते हैं, तो एक अच्छा स्कोप है। बाकी आप पे डिपेंड करता है कि आप फ्यूचर में आगे बिजनेस करना चाहते हैं या फिर नौकरी करना चाहते हैं। तो diploma in refrigeration and air conditioning में होता है, बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे, तो भाई होता है। उसके बाद हम बात करते हैं कि इसके जॉब के अवसर क्या क्या हैं। Air conditioning and refrigeration mechanic आप बन सकते हैं, एयर कंडीशनर टेक्नीशियन आप बन सकते हैं, विंडो स्प्लिट एसी मैकेनिक बन सकते हैं, एसी रेफ्रिजरेटर मैकेनिक आप बन सकते हैं। उसके बाद भाई देखो गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट के ऑप्शंस हैं, इसमें ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट में आपको जॉब ना मिले। आपको पता है रेलवे में भी आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है, डी आर डी ओ हो गया, ओ एन जी सी हो गया, बहुत सारे डिपार्टमेंट ऐसे हैं जहां पर R and A C trade वाले बच्चों को मौका दिया जाता है। इसके बाद आपको पता है अभी एक जो ट्रेड्समैन की भर्तियां आई थी, इसमें स्पेशल I T I वाले बच्चों को मौका दिया गया था, उसमें R and A C trade वाले बच्चों ने भी अप्लाई किया। तो मैं तो रिक्वेस्ट करूँगा, रिक्वेस्ट क्या, भगवान से प्रे करूँगा कि आप लोगों का वहाँ पर सिलेक्शन हो, आप लोग अच्छा करके आए। मैं जानता हूँ कि उसमें आपको समय कम मिला है, लेकिन जितना समय मिला है आपको उसको अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं सेल्फ एम्प्लॉयमेंट पे। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट पे मैंने कुछ चर्चा आपके लिए पीछे कर दी है। और आपको पता है अर्बन क्लैप के बारे में, मैं किसी का प्रमोशन यहाँ पे नहीं कर रहा, अर्बन क्लैप पर आप एज आ कारीगर, as a technician, as a engineer अपने आप को रजिस्टर करवा सकते हैं। और फॉर एग्जांपल किसी भी कस्टमर ने ऑर्डर प्लेस किया कि मुझे इस मैकेनिक की ज़रूरत है, इस स्प्लिट एसी मैकेनिक की ज़रूरत है, इस स्प्लिट एसी जो ठीक कर सकता है, और कोई कोई डिफरेंट डिफरेंट कारीगर होते हैं। अगर आप उस एप्लीकेशन पे अपने आप को रजिस्टर करते हैं, कैसे रजिस्ट्रेशन करना है ये सब आपको प्रोसीजर यूट्यूब पे या फिर गूगल पे मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। तो ये करने के बाद जो है आप एक रजिस्टर्ड टेक्नीशियन हो जाते हैं और कभी भी अर्बन क्लैप के पास ऑर्डर आता है तो आपके नज़दीकी कोई कस्टमर आपसे डिमांड करता है, मतलब ऐप पे डिमांड करता है, तो अर्बन क्लैप आपको अप्रोच करेगा। आप उस व्यक्ति के घर जाएंगे, जो भी काम होगा उसको करके आएंगे और फिर करने के बाद जो कमीशन होगा अर्बन क्लैप आपको दे देगा। तो बहुत सारे बच्चे इस काम से जुड़े हुए हैं और एक अच्छा से खासा अमाउंट कमा रहे हैं। ठीक है, कोई आपको ऐसे नहीं कि प्रोफेशनलिज्म आना चाहिए। अगर आप नॉर्मल ठीक करने वाले हैं लेकिन चीज़ों को ठीक कर देते हैं तो भी आपका काम चल जाएगा। बाकी चीज़ें आप इंटरनेट पर जाकर पढ़ सकते हैं, अर्बन क्लैप पर कैसे रजिस्ट्रेशन हो सकता है एक जो टेक्नीशियन है। ठीक है, उसके बाद फॉरेन जॉब, मोस्टली बच्चे पता है फॉरेन जॉब की डिमांड करते हैं, लेकिन भाई देखो फॉरेन जॉब में क्या है कि अगर आपको एक अच्छी जगह पे काम मिल जाता है तो सही है, लेकिन ऐसे भी लोग हैं जो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में जाके फंस चुके हैं। तो कभी भी आप फॉरेन के लिए जाएँ, फॉरेन जॉब के क्या ऑप्शन है वो वो मैंने बोला था आपको बताने के लिए, तो मैं ज़्यादा फोकस इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि मैं चाहता हूँ कि अपने देश में ही आपको कुछ ना कुछ अपॉर्चुनिटी मिल जाए और आप जो है उसका बेनिफिट उठा सकें। सो, बाकी अगर आपके पास कोई सजेशन है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में देना, ताकि नेक्स्ट टाइम मैं जो है उस पर और अच्छे तरीके से आपके लिए वीडियो बनाकर ले सक लेकर आ सकूं। और कुछ ट्रेड पर मैंने आपके लिए ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, आप देख सकते हैं। और बस अंत में छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरा चैनल उन बच्चों तक पहुंचा दो जो दो हज़ार उन्नीस में I T I करना चाहते हैं, ताकि उनको एक सही दिशा मिल सके। अगर आपको लगा कि हमने आपको सही इन्फॉर्मेशन दिया, आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके आने वाली वीडियोस टाइम पर पा सकते हैं। और बस और कुछ नहीं, और बस वेट कीजिए, जो भी वीडियोस होगी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है बुक परचेज़ करने का, ई बुक के माध्यम से आपको मिल जाएगी। धन्यवाद।